तीन दिन में पति से पिता हुए कटनी टीआई। लेडी कांस्टेबल ने दिया शपथ पत्र, बोली संदीप अयाची पिता तुल्य। टीआई से है एक तरफा भावनात्मक लगाव। कटनी के बरही थाने में पदस्थ रहे टीआई संदीप अयाची पर गंभीर आरोप लगाने वाली जबलपुर की महिला कांस्टेबल ने यू टर्न ले लिया है। जाँच अधिकारी के बुलाए बिना ही कटनी पहुंचकर उसने शपथ पत्र दिया। शपथ पत्र में लिखा है कि संदीप अयाची उसके पिता तुल्य हैं, उनसे भावनात्मक लगाव है। जब वह नरसिंहपुर में पढ़ती थी, तब वे वहाँ के थाने में टीआई थे। कटनी एएसपी को शपथ पत्र देकर टीआई को बहाल करने की मांग की। मीडिया के सामने कांस्टेबल बोली कि उसके और संदीप अयाची के बारे में जो भी बातें लिखी गई, वो झूठी और निराधार है। नव आरक्षक के तौर पर गोरखपुर जबलपुर में उसकी ड्यूटी लगती थी। तब टीआई होने के नाते उसका भावनात्मक लगाव हो गया। संदीप अयाची उसके जबलपुर के संरक्षक हैं। जबलपुर में जब भी उसकी तबीयत खराब हुई, तब संदीप अयाची ने उसकी मदद की, परेशानियों में साथ दिया। इस वजह से वह एक तरफा भावनात्मक लगाव में थी। कांस्टेबल ने शपथ पत्र में लिखा कि परिवार में झगड़ों की वजह से परेशान थी। 19 जनवरी को टीआई सर को माइनर अटैक आने की जानकारी लगी। वह मिलने के लिए उनके घर पहुँच गई। परिवार ने मिलने नहीं दिया तो एसपी जबलपुर को फोन कर उल्टा सीधा बता दिया। उसे तो टीआई पर गर्व है।
फैलाया जा रहा कि मैं गर्भवती हूँ, कि मेरे मेरा उन्होंने शोषण किया, मुझे शादी का झांसा दिया, इस तरीके का कुछ भी नहीं है। ये सब चीज़ें गलत हैं तो जो पत्राचार हो रहा है मैं उसके लिए एसपी सर से मिलने आई हाँ मैं चर्चा कर रही थी, मेरी तब मानसिक स्थिति थोड़ी सी परेशानियों के कारण ख़राब है। तो मैं शायद मेरा उनसे भावनात्मक बहुत ज़्यादा लगाव है, शायद इस कारण से मैं उनके घर गई। मुझे बड़े के नाते एक परिवार का सदस्य, मेरे बड़े पिता तुल्य कह सकती हूँ उनको।
कटनी एएसपी को सौंपा गया नोटरी शपथ पत्र 22 जनवरी को लिखा गया। नोटरी सागर में राजेश कुमार मिश्रा ने नोटराइज किया है। महिला कांस्टेबल नरसिंहपुर गाडरवारा की रहने वाली है। नौकरी जबलपुर में करती है। चर्चा है कि ये नोटरी किसी और ने तैयार कराकर उसे दी है। चर्चा तो ये भी है कि टीआई दो दिन पहले ग्वालियर और डबरा में एक मंत्री से मिलने भी पहुँचे थे। कटनी में भी एक बड़े नेता के दर पर मत्था टेक कर आए हैं। अयाची के बारे में महिला कांस्टेबल ने 19 को माइनर अटैक आने का जिक्र किया है। कहा है कि वे गैलेक्सी में भर्ती थी। कांस्टेबल के आरोपों के बाद टीआई कोतवाली पहुँचे थे और रात भर महिला आरक्षक के साथ उनकी कई दौर की वार्ता होती रही। माइनर अटैक वाला व्यक्ति इतनी जल्दी ठीक होकर अस्पताल पहुँच गया, ये भी चमत्कार माना जा रहा है। टीआई की पत्नी का दावा है कि इस हंगामे और खबर के बाद उनके पति को माइनर अटैक आया था। TIME8MADHYAPRADESH के लिए कटनी से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूँ सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8MADHYAPRADESH। अगर अब तक आपने TIME8MADHYAPRADESH को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।